Hello student, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास टेंथ के दोस्तों फिजिक्स चैप्टर थ्री। ठीक है दोस्तों, क्लास टेंथ के फिजिक्स चैप्टर थ्री के बारे में आप लोग आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों हमने पहला वीडियो इसका बना चुका हूँ। ठीक है, अगर आप लोग जाइएगा डिस्क्रिप्शन में तो इसका पार्ट वन मिलेगा, उसको आप लोग उसमें देखिएगा दोस्तों कि हमने छियालीस क्वेश्चन तक बता दिए हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बताएंगे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन से। ठीक है, आज की डिस्कस करेंगे दोस्तों सैंतालीस नंबर क्वेश्चन से। तो आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन जरूर प्रेस करेंगे। ठीक है दोस्तों, फिजिक्स चैप्टर थ्री विद्युत, ठीक है, इसका जो चैप्टर थ्री का है दोस्तों ये सैंतालीस नंबर क्वेश्चन से बात करेंगे। अगर आप लोग छियालीस नंबर तक नहीं देखे हुए हैं तो जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पर क्लिक कीजिए और छियालीस नंबर क्वेश्चन तक वहां से देखकर अपना कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, ये वीडियो पार्ट टू है। चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन की ओर रूबरू कराते हैं। देखिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, एक नाइक्रोम एम्पियर विद्युत धारा निम्नलिखित में कौन सी है। ठीक है, आप लोग ध्यान से देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन आपके बीच लेकर आए हैं, तो आप लोग इसका आंसर देना ना भूलें। ठीक है, आप लोग जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिए इसका सैंतालीस का राइट आंसर। ठीक है, तो देखिए दोस्तों अगर आप लोग हमारे इस वीडियो में पहली बार आए हुए हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। ठीक है, देखिए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी टेन के पावर माइनस सिक्स एंगस्ट्रॉम। ठीक है, एंगस्ट्रॉम ऐसे सूचित किया जाता है। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, वोल्ट बराबर होता है, वोल्ट बराबर होता है। ध्यान से देखेंगे दोस्तों, ये देखिए 2022 के एनुअल एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर आप लोग इसका जवाब देते हैं सही तो आपका तैयारी जानेंगे कि विद्युत चैप्टर से क्लियर है। ठीक है, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो आप लोग इसका कमेंट करना ना भूलें। देखिए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जूल बटा गुलाम। ठीक है, जे बटा सी बोल सकते हैं इसको शॉर्टकट में। चलिए आगे बढ़ेंगे, उनचास नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों उनचास नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न में कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है, निरूपित करता है। तो देखिए दोस्तों ये उन्नीस के एनुअल एग्जाम फर्स्ट टर्म में पूछा हुआ है प्रथम पाली में। ठीक है, ये देखो दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो उनचास का जो राइट आंसर होगा ना, उनचास का आपका ऑप्शन नंबर ए होगा आई स्क्वायर आर। क्या होगा दोस्तों, आई स्क्वायर आर। चलिए आगे बढ़ेंगे, पचास नंबर क्वेश्चन। देखिए निम्न में कौन सा संबंध सत्य है यानी सही है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ठीक है, आपका देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, ये पचास नंबर ये बहुत बार पूछा जा चुका है। ठीक है, तो पचास का आपका राइट आंसर होगा दोस्तों भी बराबर आई आर. क्या होगा, बी बराबर I R is right answer. चलिए आगे देखेंगे दोस्तों इक्यावन नंबर क्वेश्चन। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए, ओम का नियम किसने दिया। ओम का नियम दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन है और पांच नंबर में भी पूछता है। अगर बोलिएगा दोस्तों ओम का नियम को सिद्ध करने का, तो दोस्तों हम अगला टॉपिक में आपको अगला वीडियो में सो लेकर आ गए, आ जाएंगे। और दोस्तों आप, आपको देख सकते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है, ओम का नियम को सिद्ध कैसे करते हैं, ठीक है। तो चलिए बहुत ही आसान तरीका से बनाएंगे अगर आप लोग बोलिएगा तो। देखिए उन इक्यावन का जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों, इक्यावन का आपका right answer option number A होगा। ओम का नियम को जो सत्यापन किए थे और इस किसने दिए थे, तो जॉर्ज साइमन ने दिए थे। किसने? तो जॉर्ज साइमन ने। चलिए आगे बढ़ेंगे। देखिए बावन नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, विद्युत धारा को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाले अवयव को कहते हैं, ठीक है। विद्युत धारा के नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाले अवयव को कहते हैं। देखिए हम लोग क्या कहेंगे तो दोस्तों परिवर्तित, परिवर्ती धारा प्रतिरोध कहते हैं, या एम्पियर प्रतिरोध, या प्रकाश प्रतिरोध, या दोस्तों ओम प्रतिरोध। तो इसका जो राइट आंसर होगा ना, बावन का आपका right answer option number A होगा, परिवर्तित प्रतिरोध। क्या होगा? परिवर्तित प्रतिरोध। चलिए आगे देखेंगे तिरपन नंबर क्वेश्चन। दोस्तों तिरपन नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, परिपथ में जब तार की लंबाई दुगुनी कर दी जाए जाता है तो ये एमीटर की पाठ्यांक हो जाता है, एमीटर की पाठ्यांक हो जाता है। तो दोस्तों इसका जो तिरपन नंबर है ना, तिरपन का जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, आधा हो जाता है। क्या दोस्तों? आधा हो जाता है। दोस्तों अगर अभी तक ये वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों ये वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता है। अगर आप लोग बोलिएगा तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहाँ पर इसका पीडीएफ फ्री में उपलब्ध कराया जाता है, कोई चार्ज नहीं लगता है, ठीक है। चलिए आपको चौवन नंबर क्वेश्चन से मिलाते हैं। तो देखिए दोस्तों चौवन नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, विद्युत ऊर्जा व्यापारिक मात्रक, विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक, ठीक है। ये देखिए उन्नीस में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है आपका, तो उन जो चौवन नंबर क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर होगा ना यूनिट, जो विद्युत ऊर्जा को व्यापारिक मात्रक होता है उसे क्या कहेंगे, यूनिट होता है। चलिए आगे देखेंगे पचपन नंबर क्वेश्चन, पचपन है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। निमन निम्नलिखित यानी नीचे दिया है क्वेश्चन ऑप्शन, ठीक है, उसमें से सत्य यानी कि सही को चुनना है, सेलेक्ट करना है। ये देखिए 2022 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। आपका जो राइट आंसर होगा ना पचपन का right answer option number B होगा, जूल बराबर कुलाम गुने वोल्ट। क्या होगा? जूल बराबर कुलाम गुने वोल्ट को हम लोग सत्य कथन मानेंगे। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों छप्पन नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, कांच तथा रबड़ जैसे विद्युत रोधी पदार्थ की प्रतिरोधकता किस कोटि की होती है। दोस्तों छप्पन का जो राइट आंसर होगा ना, छप्पन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए होगा, दस के पावर बारह से दस के पावर सत्रह ओम मीटर तक, ठीक है, ओम मीटर तक। ऑप्शन नंबर देख लेंगे दोस्तों, आप लोग को सामने दिया हुआ है। चलिए आगे देखेंगे संतावन नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों संतावन नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, यदि किसी विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध 1200 ओम है तो यह बल्ब 220 वोल्ट स्रोत से कितनी विद्युत धारा लेगा? ठीक है, ये क्वेश्चन न्यूमेरिकल से है दोस्तों, अगर आप लोग बोलिएगा तो इसका सोल्यूशन हम टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या होगा दोस्तों? Option number A zero point eighteen angstrom. चलिए आगे दोस्तों देखेंगे एम्पियर। ठीक है दोस्तों, एम्पियर बोलेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखेंगे दोस्तों अंठावन नंबर क्वेश्चन, अंठावन है दोस्तों, यदि किसी विद्युत हीटर की कुंडली का प्रतिरोध 100 ओम हो तो यह विद्युत हीटर 220 वोल्ट स्रोत से कितनी धारा धारा लेगा? ठीक है, ये भी न्यूमेरिकल से क्वेश्चन है, इसका भी राइट आंसर दोस्तों होगा option number A 2.2 ampere. क्या होगा? 2.2 एम्पियर। चलिए आगे देखेंगे उनसठ नंबर क्वेश्चन। देखिए उनसठ नंबर क्वेश्चन है, एक कूलम्ब आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक कूलम्ब आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? तो आपका उनसठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा छः पॉइंट टू फाइव गुने दस के पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होता है। चलिए आगे देखेंगे साठ नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों साठ नंबर क्वेश्चन है, विद्युत विभव में कौन सी राशि है? विद्युत विभव जो है कौन सी राशि है? आपका हो जाएगा दोस्तों इसका साठ का बहुत आसान है, इसका अदिश राशि है। कौन सा राशि है? अदिश राशि है। चलिए आगे देखेंगे इकसठ नंबर क्वेश्चन। दोस्तों इकसठ नंबर है, वोल्ट मीटर को किस क्रम से जोड़ा जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, वोल्ट मीटर को किस क्रम से जोड़ा जाता है? तो दोस्तों इसका right answer option number A होगा, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। चलिए आगे देखेंगे बासठ नंबर है, आमीटर श्रेणी क्रम में क्यों जोड़ते हैं? इसका कारण बताना है, आमीटर को श्रेणी क्रम में क्यों जोड़ते हैं? बासठ है। ठीक है, आप लोग ऑप्शन को ध्यान से देखिए दोस्तों, आपके सामने दिया हुआ है। ठीक है, तो ये देखिए बासठ का जो right answer option number B होगा, कम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए। क्यों जोड़ते हैं? तो कम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए। चलिए आगे देखेंगे तिरसठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किसी पथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है वो क्या कहलाता है? ठीक है, ये देखिए 2022 के फर्स्ट एनुअल एग्जाम में पूछा हुआ है। ठीक है, इसका जो तिरसठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, प्रतिरोध को। ठीक है, किसी प्रतिरोध का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है तो क्या कहेंगे? प्रतिरोध कहेंगे। चलिए आगे देखेंगे चौंसठ नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों चौंसठ है, वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में क्यों जोड़ते हैं? ठीक है, वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में क्यों जोड़ते हैं? देखिए आप लोग ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका अधिक प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए। क्यों? देखिए ऊपर में हम बोले हैं दोस्तों, ऊपर में यहाँ पर आपको बताए हैं, यहाँ पर देखिए आमीटर को श्रेणी में जोड़ते हैं दोस्तों, तो आमीटर को कम प्रतिरोध के लिए, आप वोल्ट मीटर को अधिक प्रतिरोध के लिए, ये याद रखेंगे। ठीक है, चलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ए होगा। क्या होगा दोस्तों? Option number A is right answer होगा, अधिक प्रतिरोध के लिए वोल्ट मीटर के लिए और आमीटर के लिए कम प्रतिरोध के लिए। चलिए याद रखेंगे आप लोग, चौसठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए दोस्तों पैंसठ नंबर क्वेश्चन, दोस्तों पैंसठ नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, किस विद्युत परिपथ में धारा दोनों दिशाओं में प्रवाहित होती है उसको क्या कहते हैं? ये सत्रह के कंपार्टमेंटल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो आपका पैंसठ का right answer option number A होगा, प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों, एसी होगा, ठीक है, प्रतिवर्ती धारा, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। अभी तक दोस्तों आप लोग ये वीडियो को लाइक नहीं किए हैं दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं छाछठ नंबर क्वेश्चन की ओर। तो देखिए दोस्तों छाछठ नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, जिस पदार्थ में आवेशों का प्रवाह आसानी से होता है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, जिस पदार्थ में आवेशों को प्रवाह जो आसानी से हो जाता है उसे हम क्या कहेंगे? तो दोस्तों आपका जो छाछठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, सुचालक कहते हैं। क्या कहते हैं? सुचालक। चलिए आगे देखेंगे सड़सठ नंबर क्वेश्चन, समांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोध की संख्या घटने की उपरांत संयोजित प्रतिरोधों को का कुल प्रतिरोध, ठीक है, इसका जो देखिए राइट आंसर होगा सड़सठ का right answer option number A होगा, बढ़ता है। क्या होगा? बढ़ता है। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों अड़सठ नंबर क्वेश्चन। दोस्तों अड़सठ है हमारे पास, चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है किस पर? तो देखिए बताते हैं आपको, इसका जो अड़सठ का राइट आंसर होगा ना, अड़सठ का आपका ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों, चालक के, चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर, किसमें? चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर। चलिए आगे देखेंगे उनहत्तर नंबर क्वेश्चन। दोस्तों देखिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आपको बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। निम्नलिखित में कौन सा विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? विद्युत का सबसे अच्छा चालक है दोस्तों उनहत्तर। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या होगा दोस्तों? चांदी। क्या होगा? चांदी। चलिए आगे देखेंगे सत्तर नंबर क्वेश्चन। देखिए सत्तर है, जिस पदार्थ में अति निम्न ताप पर बिना किसी प्रतिरोध के विद्युत धारा का गमन होता है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों सत्तर नंबर का आपका right answer option number A होगा, अतिचालक। क्या होगा? अतिचालक। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, कॉपर की प्रतिरोधकता कितनी होती है? कॉपर की प्रतिरोधकता कितनी होती है? तो देखिए दोस्तों इकहत्तर का आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, एक पॉइंट सिक्स टू गुने दस के पावर माइनस टू प्रतिरोधकता होता है, आप लोग ध्यान में रखेंगे। चलिए आपको बताते हैं बहत्तर नंबर क्वेश्चन, ठीक है, बहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का प्रतिरोधकता कितना होता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का प्रतिरोधकता कितना होता है? आपका हो जाएगा बहत्तर का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A two point six three गुने दस के पावर एट माइनस एट होगा, ठीक है, माइनस एट। आप लोग ध्यान में रखेंगे एल्यूमिनियम का प्रतिरोधकता। चलिए आपको मिलाते हैं तिहत्तर नंबर क्वेश्चन से।
देखिए दोस्तों तिहत्तर है, एक जूल और, ठीक है, एक जूल और एक सेकेंड के अनुपात को क्या कहते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एक जूल और एक सेकेंड के अनुपात को बताना है। तो दोस्तों आपका तिहत्तर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्या कहेंगे? एक यानी कि वाट, क्या कहेंगे? एक वाट। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, जब एक जब एक से अधिक प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़ते जुड़े रहते हैं तो अब कौन सी भौतिक राशि उसमें समान रहती है? आपका जो ये क्वेश्चन कह रहा है ना, प्रतिरोध क्रम है, ठीक है, श्रेणी क्रम में एक से जो अधिक जो जुड़ा रहता है तब वो कौन सा भौतिक राशि में उसका जो समान होता है उसको बताना है। तो आपका जो बाईस का देखिए तो बाईस में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है सेकेंड टर्म में, ठीक है, यानी कि दोपहर में ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो आपका जो चौहत्तर का राइट आंसर होगा ना, ऑप्शन नंबर बी होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी होगा। आप लोग देखिए इसका राइट आंसर विद्युत धारा। चलिए आगे देखेंगे पचहत्तर नंबर क्वेश्चन। देखिए पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, बीओटी यूनिट क्या है? बीओटी यूनिट क्या है? आपका जो राइट आंसर होगा ना पचहत्तर का, पचहत्तर का ऑप्शन नंबर ए होगा, इसका याद रख लेंगे थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर सिक्स जूल, ठीक है। बीओटी क्या है? एक यूनिट है, कितना होगा इसका यूनिट? तो ये वाला होगा, पहला ऑप्शन राइट है। चलिए आगे देखेंगे छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब किस धातु का बना होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ना, आपका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों छिहत्तर का, छिहत्तर का ऑप्शन नंबर डी होगा कांच। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी कांच। चलिए आगे देखेंगे सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, सतहत्तर है हमारे पास, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? आपका सतहत्तर का देखिए ऑप्शन सामने दिया हुआ है, आपका जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर ए होगा निष्क्रिय गैस। कौन सा गैस दोस्तों? तो निष्क्रिय गैस भरी जाती है। चलिए आगे देखेंगे अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अठहत्तर, टंगस्टन धातु के गलनांक कितना होता है? चलिए आप लोग जल्दी से जल्दी कमेंट दीजिए इसका कमेंट में आंसर। देखिए इसका जो दोस्तों होगा ना टंगस्टन धातु का गलनांक, ठीक है, तो अठहत्तर का आपका right answer option number C होगा, तीन हजार सेल्सियस, ठीक है, तीन हजार डिग्री सेल्सियस पर होता है गलनांक, ठीक है, टंगस्टन धातु का, आप लोग याद रखेंगे। चलिए दोस्तों अभी तक आप लोग ये वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि 2023 में जो लोग भी एग्जाम देने वाले हैं दोस्तों आपका सारा का सारा ऑब्जेक्टिव 100% क्लियर हो जाए, ठीक है। आप लोग चलिए देखते हैं आपको उनासी नंबर क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों उनासी नंबर क्वेश्चन हमारे पास है नाइक्रोम, ठीक है, नाइक्रोम में कौन सा तत्व होते हैं?
नाइक्रोम में कौन सा तत्व होते हैं? देखिए उनासी नंबर का आपका राइट जो आंसर होगा ना, उनासी का ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए निकेल एवं क्रोमियम, निकेल एवं क्रोमियम इज राइट आंसर होगा उनासी के, ठीक है। नाइक्रोम में कौन सा तत्व है? तो निकेल एवं क्रोमियम। चलिए आगे देखेंगे अस्सी नंबर क्वेश्चन, ठीक है। अस्सी नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, परिपथ की सुरक्षा के लिए किस युक्ति का उपयोग किया जाता है? परिपथ की सुरक्षा के लिए किस युक्ति का उपयोग किया जाता है? तो आपका अस्सी का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा विद्युत फ्यूज। चलिए आगे देखते हैं इक्यासी नंबर क्वेश्चन। इक्यासी नंबर है दोस्तों हमारे पास, मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? मानव शरीर का प्रतिरोध, बहुत बार ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है दोस्तों। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना, इक्यासी का ऑप्शन नंबर ए होगा, तीस हजार ओम के बराबर होता है मानव शरीर का जो प्रतिरोध होता है तीस हजार ओम। चलिए आगे देखेंगे बयासी नंबर क्वेश्चन। बयासी है, जब हमारा शरीर गीला होता है तो अब तो प्रतिरोध कितना होता है? ठीक है, जब हमारा शरीर गीला यानी कि भींग जाता है दोस्तों तो उस टाइम प्रतिरोध बताना है कितना होता है। तो आपका बयासी नंबर का right answer option number D होगा, 200 से 300 ओम के बराबर बीच होता है। ठीक है, 200 से 300 ओम के बीच होता है। चलिए आगे देखेंगे तिरासी नंबर क्वेश्चन। तिरासी है, निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? ये 2020 में annual exam second term exam में आया हुआ है, ठीक है, यानी कि दोपहर में ये क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है 2020 में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अगर आप लोग इसका जवाब जानते हैं, आंसर जानते हैं तो कमेंट में इसका जवाब देना, आंसर देना ना भूलें, ठीक है। देखिए तिरासी का जो राइट आंसर होगा ना, तिरासी का आपका right answer option number C होगा, ग्रेफाइट, ठीक है। निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? तो ग्रेफाइट। आगे बढ़ेंगे दोस्तों चौरासी नंबर क्वेश्चन। देखिए चौरासी नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, आमीटर निम्नलिखित में किसे मापा जाता है? आमीटर में जो दोस्तों है किससे मापा जाता है उसके बताना है, ठीक है। आगे देखेंगे धारा से, आवेश ले या विभव से या दोस्तों विद्युत शक्ति से। तो ये जो है ना आमीटर, इनमें से किसमें से नापा जाता है तो उसको बताना है। चौरासी का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, धारा से नापा जाता है आमीटर को। चलिए आगे देखेंगे पचासी नंबर दोस्तों, एक एम्पियर, ठीक है दोस्तों, का बराबर होता है। दोस्तों इसका जो राइट आंसर देखिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर देखिए ये इक्कीस में ये दोस्तों क्वेश्चन पूछा हुआ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ना पचासी का, पचासी का आपका right answer option number A होगा दोस्तों, दस के पावर तीन एम्पियर। चलिए आगे देखेंगे छियासी नंबर देखेंगे दोस्तों, छियासी नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, आमीटर का प्रतिरोध होता है, आमीटर का प्रतिरोध होता है दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, छोटा बड़ा या दोस्तों बहुत छोटा या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आपका जो छियासी का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी होगा, बहुत छोटा होता है। चलिए आगे देखेंगे सतासी नंबर क्वेश्चन, सतासी हमारे पास है, रियो स्टेट का उद्देश्य क्या है, रियो स्टेट का उद्देश्य क्या है। तो आपका देखिए ये क्वेश्चन है ना, इक्कीस में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो आपका जो सतासी का राइट आंसर आपको देखना है, तो आपको सतासी का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, धारा के परिणाम में वृद्धि या कमी, धारा के परिणाम में वृद्धि या कमी इस राइट आंसर। और स्टेट का उद्देश्य क्या था, तो यही था, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे अट्ठासी नंबर क्वेश्चन, अट्ठासी नंबर है दोस्तों, इलेक्ट्रिक हीटर, हीटर की कुंडली बनाने में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, देखिए लगातार ये इक्कीस और बाईस में पूछा हुआ है। तो आपका जो अट्ठासी का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर आप लोग को बहुत मालूम होगा, बहुत सारे स्टूडेंट को, ठीक है। इसका right answer option number D होगा, नाइक्रोम। क्या होगा दोस्तों, हीटर में जो तार जो कुंडली प्रयोग किया जाता है तो उसका जो होता है नाइक्रोम का होता है। चलिए आगे देखेंगे नवासी नंबर क्वेश्चन, नवासी देखिए एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान है, ठीक है। नवासी में एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान है, तो आपका जो राइट आंसर होगा, देखिए ये, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, क्या है दोस्तों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये क्वेश्चन है। तो आपका जो राइट आंसर होगा ना, एक विद्युत, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान दोस्तों, तो आपका नवासी का राइट आंसर होगा option number D, three point six गुने दस के पावर सिक्स जूल। क्या होगा दोस्तों, दस के पावर सिक्स जूल, आप लोग याद रखेंगे, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान होता है। चलिए आगे देखेंगे नब्बे नंबर क्वेश्चन, नाइनटीन नाइन्टी, ठीक है दोस्तों, नब्बे नंबर क्वेश्चन है, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, जल्दी से जल्दी इसका आंसर दीजिए। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा दोस्तों, कार्य करने की क्षमता को क्या कहेंगे, ऊर्जा कहते हैं, ठीक है दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। दोस्तों आज आप लोग हम लोग पढ़ चुके हैं लेसन थ्री को समाप्त कर चुके हैं, ठीक है। विद्युत इलेक्ट्रिक जो चैप्टर है दोस्तों, थ्री चैप्टर भौतिक विज्ञान का है, क्लास टेंथ के चैप्टर थ्री का ये सारा का सारा ऑब्जेक्टिव आपके सामने पेश हो गया है, ठीक है। तो आप लोग ये और फर्स्ट जो पार्ट इसका है, फर्स्ट पार्ट आप लोग नहीं देखना ना भूलेंगे, ठीक है। पार्ट वन आप लोग जरूर जाकर देख लेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप लोग वहां से क्लिक करिए और जाइए पार्ट वन को देख लीजिए। ये सैंतालीस नंबर क्वेश्चन से था, ठीक है, वहां पर एक नंबर क्वेश्चन से मिलेगा छियालीस नंबर क्वेश्चन तो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक्स, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर अभी तक दोस्तों प्लीज़ अभी तक ये वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। थैंक्स, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।